एक्टर सोनू सूद की दरिया दिली के बारे में आपने कई कहानियां सुनी होंगी। कोरोना काल में जब कई लोग अपने घर नहीं पहुंच पा रहे थे तो सूद ने आगे बढ़कर अपना पैसा इस्तेमाल करके उन लोगों को घरों तक पहुंचाया। पर सोनू सूद की दरिया दिली यहीं तक ख़त्म नहीं होती है। कई लोग हैं जिन्होंने उनसे मदद की, कई बार गुहार लगाई है आ, सोशल मीडिया पे, और सोनू सूद ने आगे बढ़कर उनमें से कईयों की मदद की है। उनमें से एक हैं जयपुर के 23 साल के मनोज जांगिड़। मनोज ने Twitter पर सोनू सूद को 30 अगस्त को ये ट्वीट किया था। उन्होंने उन, आ, लिखा था कि उनकी परिवार की जो आर्थिक स्थिति है वो ज़्यादा अच्छी नहीं है। आ, मनोज एक ATHLETE हैं, रेस वॉकर हैं और उनको अच्छे जूते और मेडिसिन्स, खुराक, डाइट की ज़रूरत रहती है। और सोनू सूद का जवाब एक दिन से भी कम समय में आ गया है। इसमें लिखा है, इट्स डन भाई, will be delivered today. ये जूतों के लिए लिखा है जो आ, मांगे थे आ, मनोज जांगिड़ ने, और उस मांग को पूरी आ, करने का आश्वासन दिया है सोनू सूद ने। हमारे साथ इस समय खुद आ, मनोज हैं। मनोज, ये बताएं कि क्या आपके दिमाग में चल रहा था और कितनी दिक्कतों का आपका इस्तेमाल को आपको आ, सामना करना पड़ता है, किस स्थिति में आपने सोनू सूद को लिखा?
सर जब से मतलब लॉकडाउन लग रहा है मार्च से, तब तक मतलब है ना, जब से हमारे घर की कंडीशन ठीक नहीं है, माने इकोनॉमी की कंडीशन भी ठीक नहीं है, हमारे पेरेंट्स इतना है कि कर लेते हैं, कमा लेते हैं, हमारा घर खर्च चल जाता है, जिसमें मैं घर वालों से पूछ भी मांगने की मेरी हिम्मत भी नहीं होती कि सर पापा मुझे जूते दिलाओ, मुझे मेडिसिन दिलाओ, क्योंकि इतना पैसा है नहीं, जितना है जितना घर में लग जाता है सर। ना कोई जॉब है अभी तक, गवर्नमेंट जॉब भी नहीं है, ना भाई की कोई जॉब है जिससे आगे इन फ्यूचर सोचे कि भाई मेरा खर्चा उठा लेगा। मैं अपना
तो ये सोचकर आपने सोनू सूद को लिखा?
मैंने सोनू सूद को सर को लिखा कि सर ऐसे ऐसे मुझे ज़रूरत है सर इन चीज़ों की बहुत ज़्यादा मुझे है, क्योंकि मैं डेली ट्रेनिंग करता हूँ। तो सर मेरे दिमाग में आया एक दिन कि मैं सब लिख रहे हैं तो एक बार मैं भी ट्राई करके देखता हूँ, क्या पता सर मेरे रिप्लाई कर दें या नहीं करें। मैंने सर बिना सोचे समझे, किसी से पूछे किसी से ना पूछ के मैंने ट्राई कर दिया, लिख दिया सोनू सर को।
तो आपको काफ़ी आश्चर्य हुआ जब सोनू सूद ने खुद कॉल किया, उनके मैनेजर ने कॉल किया आपको?
मुझे सर बहुत शौक लगा कि सर का मतलब कॉल आया मेरे पे, कि सर ने मैनेजर का कॉल आया कि आप मनोज जांगिड़ हो? बोला हाँ। तो बोले आपको क्या चीज़ की रिक्वायरमेंट है? तो मैंने बता दिया कि सर मुझे शूज़ है, क्योंकि मेरे शूज़ बहुत महंगे आते हैं, मुझे ट्रेनिंग में डेली फोर्टी फोर्टी फाइव किलोमीटर ट्रेनिंग करता हूँ, मुझे शूज़ की बहुत ज़्यादा रिक्वायर्ड है। फिर सर ने उन्होंने पूछा कि शूज़ के अलावा और क्या ज़रूरत है आपको? तो मैंने बोला कि सर एक शूज़ और दूसरी डाइट, ये चीज़ बहुत ज़रूरी चीज़ है। तो सर मतलब उनका कॉल आया, फिर मैनेजर का उन्होंने मुझे बोला ठीक है आप मुझे शूज़ की साइज़, क्या साइज़ आती है, कौन सी ब्रांड चाहिए आपको, मेडिसिन क्या क्या मेडिसिन चाहिए, वो सब मुझे आप बता दो।
तो रेस वॉकिंग करते हैं, ये आपके वो शूज़ हैं जिनको आप इस्तेमाल पिछले 8-9 महीने से आप बता रहे थे आप कर रहे हैं और घिस गए हैं जूते जिसकी वजह से।
हाँ। हाँ सर, पिछले आठ नौ महीने से मैं मतलब ट्रेनिंग में यूज़ ले रहा हूँ और ये सर शूज़ घिस भी गए, मैंने मोची से जाके इस पर पता हुआ भी लगा के आया हूँ सर, बिकॉज़ इतना है नहीं कंडीशन की मैं अफोर्ड कर सकूँ शूज़, बिकॉज़ शूज़ दो से तीन महीने चलते हैं, लेकिन इसको मैंने आठ से नौ महीने शूज़ को चलवा ली, चला लिया। डेली इतने ट्रेनिंग करने के बाद भी घिस जाते हैं, पैर में पेन होता है तभी लेकिन करता हूँ। लेकिन सर घर वालों से मानने की मांगने की इतनी नहीं होती, क्योंकि सर अभी कोरोना काल में सर वैसे भी काम नहीं चल रहा पापा का, तो सर इतनी होती नहीं मतलब।
रेस वॉकर हैं, एक होनहार ATHLETE हैं मनोज जांगिड़, और इसके लिए अच्छे जूते इनको हिसाब से चाहिए होते हैं और अच्छे जो जूते होते हैं उनकी कीमत जो है वो लगभग पाँच से छः हज़ार रुपये रहती है और तीन महीने अमूमन औसतन तौर पर जूते हैं वो चलते हैं। उसके बाद जो एक अच्छा धावक है या अच्छा ATHLETE है उसको अच्छे जूतों की ज़रूरत रहती है, पर घर की स्थिति ऐसी नहीं है कि माता पिता परिवार के लोग उसको अफोर्ड कर पाएँ, जिसके चलते मनोज के दिमाग में एक ख्याल आया कि अगर और लोग सोनू सूद को लिख रहे हैं तो वो क्यों ना लिखें। उन्होंने सोचा वो भी लिखेंगे सोनू सूद को, और परिस्थितियाँ कुछ ऐसी बनी कि सोनू सूद ने खुद आगे बढ़कर पहले उनके मैनेजर ने कॉल किया, फिर सोनू सूद ने कॉल किया, और सोनू सूद ने आपको मेडिसिन के लिए भी कहा कि आप क्या मेडिसिन,
हाँ, मेडिसिन के लिए कहा सर सोनू सूद ने, सर ने बोला कि बे, आ, बेटा आपको प्रोटीन चाहिए क्या? तो मैंने बोला कि सर हमारी वॉकिंग में प्रोटीन का हम यूज़ नहीं करते हैं, हमें मल्टीविटामिन्स की ज़्यादा ज़रूरत होती है प्रोटीन से सर। तो उन्होंने सर ने बोला कि चलो ठीक है, आपको कौन सी विटामिन चाहिए क्या नहीं चाहिए आप बताओ मुझे। तो मैंने बोल दिया सर को, सर मुझे ये विटामिन चाहिए जिसकी मुझे ज़्यादा रिक्वायर्ड है, हाँ आगे मतलब ये कि मेरी ट्रेनिंग में यूज़ आता है। सर ने बोला चलो ठीक है, हम आपको मेडिसिन और शूज़ दोनों आपको प्रोवाइड करवा देंगे। तो सर का आज अर्ली मॉर्निंग ही ट्वीट आया कि सर ने बोला कि बेल्डन मतलब आपका शूज़ जो भी है आज आपके घर पहुंच जाएगा।
आप मेडल्स दिखा रहे थे कि आप rajasthan में नंबर वन के ATHLETE हैं इस इवेंट में जो रेस वॉकिंग का है, और पूरे देश में पाँचवें नंबर के हैं, क्या ये सही है?
हाँ हाँ सर, मैं पूरे देश में मेरा 2019 में मैं फिफ्थ रैंक आया और rajasthan से फर्स्ट था मैं सर। दो बार 2019 में दो गेम हुए थे नेशनल लेवल, दोनों लेवल पे मैं पाँचवें पाँचवें नंबर पे आया सर।
तो पूरे देश में आप पाँचवें नंबर में हैं और rajasthan में।
पूरे देश में पाँचवें नंबर पे आया, rajasthan में फर्स्ट आया सर मैं।
तो ये बताएं कि सोनू सूद को आप क्या मैसेज देना चाहेंगे, अगर वो आपका इंटरव्यू देखते हैं तो क्या कहना चाहेंगे आप?
मैं सर सोनू सूद को ये बोलना चाहता हूँ कि इन फ्यूचर कभी मैं देश का नाम करता हूँ, अच्छा गेम करता हूँ, लेकिन सोनू सूद को सर कभी नहीं भूलूंगा। ज़िंदगी में कभी मैं ऊंचा नाम करता हूँ, मेरे लिए तो सर सब कुछ अन्नदाता, अन्नदाता भगवान सोनू सूद ही है, जो अभी इस टाइम कोरोना टाइम में इस, इतनी हमारी हेल्प की उन्होंने सर। मैं सब कुछ यही सोनू सूद सर को अपना सब कुछ मतलब बलिदान करना चाहता हूँ सोनू सूद।
जैसे कि कई लोग मानते हैं, कई बार जब मुश्किल के समय में परिस्थितियां जब विकट होती हैं तो कई लोग जब एक बार सामने आते हैं तो ऐसा लगता है कि जैसे देवता के रूप में वो लोग आए हैं। उसी प्रकार से कई लोगों के लिए जो संकट की स्थिति बनी हुई है उसमें जब सोनू सूद जैसे एक इंसान सामने सामने आकर मदद करते हैं तो उनके लिए वो एक मसीहा के तौर पर याद रखे जाते हैं जिन लोगों की उन्होंने मदद की होती है उनके द्वारा। कैमरा पर्सन निखिल शर्मा के साथ देवंकुर वधावन।